बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Maida हमें चाहिए डेढ़ सौ ग्राम, पानी 90 मिलीलीटर, नब्बे मिलीलीटर और नमक हमें चाहिए 1 टीस्पून। हम इसे गूंद लेंगे और इसे 15 मिनट के लिए रख देंगे। 15 मिनट के बाद हम लोग इसे छोटे-छोटे 10 पेड़े तैयार कर लेंगे। आप सेम इसी सारी Recipe से समोसा पट्टी भी बना सकते हैं और spring roll patti भी बना सकते हैं और इसके साथ आप papdi भी तैयार कर सकते हैं। आ, मैंने स्प्रिंग रोल भी सेम इसी तरीके से तैयार किए थे, आप मेरी वो वीडियो देख सकते हैं। अब मैं समोसे भी बनाऊंगी, लेकिन आज हम लोग papdi बनाएंगे। सबसे पहले हम लोग इन सारे पेड़ों को बेल लेंगे और 5 रोटियां तैयार करके, 5 और 5 यानी 10, 5 रोटियां तैयार करके तो हम उन पे ऑयल लगा के उनको एक जगह पे कर देंगे। सबसे पहले ऑयल लगाएंगे, फिर ऊपर हम लोग थोड़ा सा Maida छिड़केंगे। इसको अच्छे से फैला दीजिए। Maida छिड़कने के बाद हम इसके ऊपर दूसरी रोटी रखेंगे और इसी तरह हम लोग 5 रोटियों को इकट्ठा करेंगे। फिर हम लोग ऑयल लगाएंगे, फिर Maida लगाएंगे और फिर ऊपर रोटी रखेंगे। हम इसे हल्के हाथ से बेल के गरम-गरम तवे पे डालेंगे। In Kitchen With Hania की Recipe अगर आपको पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ LIKE और SUBSCRIBE करें ताकि मेरे आने वाली हर नई Recipe आप तक पहुंच सके। हम एक साइड से तकरीबन 10 सेकंड, 10 से 15 सेकंड के लिए पकाएंगे। सिर्फ हमने हीट लगवानी है और फिर दूसरी साइड से भी बिल्कुल ऐसे ही तैयार करेंगे। देखिए माशाल्लाह कितनी सॉफ्ट और कितनी बारीक समोसा पट्टी तैयार हुई है। इससे आप रोल भी तैयार कर सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया समोसे भी और papdi भी तैयार कर सकते हैं। अब हम इसे गरम-गरम ऑयल में डालेंगे और जैसे ही इसका कलर चेंज होगा, ब्राउन डार्क ब्राउन होगा, तो हम इसे बाहर निकाल लेंगे। एक बहुत ही खस्ता, बहुत ही मज़ेदार papdi तैयार होगी घर में। इसका टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त है। देखें बहुत ही ज़बरदस्त खस्ता तैयार होगी। आप एक मरतबा ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा COMMENTS में। मैं जल्द ही अगली Recipe लेके आऊँगी और आपको अभी चेक करवाते हैं कि किस कदर खस्ता बनी है। अगली Recipe तक के लिए अल्लाह हाफिज़।